नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे CM बनने और शिवसेना का नाम और चुनाव चिन्ह मिलने के बाद पहली बार अपने सारे विधायकों और सांसदों को लेकर अयोध्या जाने के लिए निकले हैं। शिंदे शनिवार को देर रात लखनऊ पहुंचे हैं और रविवार को सुबह अयोध्या पहुंचेंगे। अयोध्या में शक्ति प्रदर्शन कर एकनाथ शिंदे अपने आप को हिंदुत्व की राजनीति करने वाले नेता के तौर पर स्थापित करने की कोशिश करेंगे। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के अयोध्या दौरे से पहले पूरे अयोध्या में शिवसेना के झंडे और मुख्यमंत्री के बैनर लगाए गए हैं। शिवसेना नाम और धनुष बाण का चुनाव चिन्ह मिलने के बाद एकनाथ शिंदे अपने आप को बाला साहेब ठाकरे का सच्चा अनुयायी बताने की कोशिश कर रहे हैं और इसलिए पूरे विधायकों और सांसदों के साथ मुख्यमंत्री अयोध्या का दौरा करने पहुंचे हैं। शिवसेना के प्रवक्ता नरेश म्हस्के ने कहा कि हमारी मुख्य विचारधारा हिंदुत्व की है और पार्टी दूर जा रही थी। हालांकि एकनाथ शिंदे उसे वापस हिंदुत्व की विचारधारा के रास्ते पर ले आए। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री होने के बाद रामलला का यह पहला दर्शन है, ये असली हक में हमें मिला है। पार्टी हिंदुत्व की विचारधारा से फिसल रही थी, उसे वापस हिंदुत्व की विचारधारा की तरफ हम लेकर आए हैं। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की ओर से रविवार को सरयू तट पर आरती की जाएगी। साथ ही वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से भी मिलेंगे। अयोध्या के महंतों से धनुष बाण को लेकर मुख्यमंत्री महाराष्ट्र का दौरा भी करेंगे। महाराष्ट्र के कई जिलों में इस साल होने वाले महानगर पालिका के चुनावों और अगले साल होने वाले लोकसभा और विधानसभा चुनाव से पहले इसे एकनाथ शिंदे की हिंदुत्व की राजनीति की तरफ से एक बड़े कदम के तौर पर देखा जा रहा है। महाराष्ट्र सरकार में कैबिनेट मंत्री उदय सामंत ने कहा कि शिवसेना का यह अयोध्या का तीसरा दौरा है। इससे पहले के दो दौरों में भी शामिल था, तब CM अलग थे, लेकिन जो अब चुनाव आयोग का निर्णय होने के बाद शिवसेना एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में काम कर रही है, जो दो बार नहीं हुआ वो इस बार हो रहा है। उत्तर प्रदेश के लोग भी उनके स्वागत के लिए तैयार हैं। इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।